नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 नवंबर की शाम ऐलान किया कि पाँच सौ रुपये और हज़ार रुपये के नोटों को बंद किया गया, बंद किया जा रहा है। मार्केट में मौजूद मनी सर्कुलेशन में इन नोटों की हिस्सेदारी 86 परसेंट से ज़्यादा है। सरकार ने कहा है कि इस कदम से black money पर रोक लगेगी और लगाने में मदद मिल सक, मिल सकती है। यह भी माना जा रहा है कि अघोषित कैश रातों रात बाहर निकल जाएगा। हालाँकि बीते दो सप्ताह में लोगों ने black money को वाइट करने के लिए कई जुगाड़ निकाल लिए हैं। इसमें रियल एस्टेट में पैसा लगाने से लेकर दूसरे के अकाउंट में पैसा डालने तक शामिल है। सरकार इन तरीकों पर रोक रोक लगाने के लिए हर दिन नए नियम ला रही है। इसमें उंगलियों पर स्याही लगाने से लेकर इनकम टैक्स की छापामारी तक शामिल है। हालाँकि एक बड़े लूप होल को छोड़ दिया गया है और वह है राजनीतिक पार्टियों में अघोषित पैसा। ऐसे लोग आसानी से black money को वाइट कर सकते हैं। लोग अपनी black money पार्टी को अलग अलग हिस्सों में डोनेट कर सकते हैं। प्रत्येक हिस्सा बीस हज़ार रुपये से कम होना चाहिए। इस तरह से किसी भी व्यक्ति के नाम पर कई डोनेशंस दिया जा सकता है। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पब्लिक एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे आरपी एक्ट के मुताबिक राजनीतिक पार्टियों को चुनाव आयोग के को व्यक्तिगत या संगठनों की ओर से मिलने वाली बीस हज़ार रुपये से कम की राशि की रिपोर्ट देने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे भी राजनीतिक दल या संगठन यह कह सकते हैं कि उनको यह पैसा किसी भी नाम से मिला है। एडीआर एडीआर के मुताबिक छह राष्ट्रीय पार्टियों को 2004 से 2012 के बीच करीब साढ़े पाँच करोड़, हज़ार करोड़ रुपए अघोषित सोर्स से मिला है। बैंक, दूसरा तरीका यह है कि बैंक में जाकर पूरा पैसा पार्टी के अकाउंट में जमा करा सकते हैं। राजनीतिक पार्टियों को इनकम टैक्स में हंड्रेड परसेंट छूट दी गई है। यहाँ उन्हें कोई टैक्स नहीं देना पड़ता। तीसरा तरीका है कि जमा अकाउंट को जब चाहे तब निकाल सकते हैं। इसे किसी भी नोट वैल्यू पाँच सौ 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 पचास या दो हज़ार के नोट में निकाला जा सकता है। यह पूरी तरह से वाइट होगा। पार्टियों को कहीं भी पैसा खर्च करने के लिए पूरी छूट है। राजनीतिक पार्टियों को राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत नहीं रखा गया है। इस बात को भी समझें कि नियमों के मुताबिक राजनीतिक पार्टियों को असेंबली इलेक्शन के 75 दिन दिन के भीतर और लोकसभा चुनाव के 90 दिन के भीतर चुनाव आयोग को अपने खर्चों की स्टेटमेंट देनी पड़ती है। हालाँकि उन पर यह ज़िम्मेदारी नहीं है कि वह नॉन इलेक्शन पीरियड के दौरान प्रशासनिक कार्यों पर खर्च किए गए पैसों की जानकारी दें। इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक व शेयर करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।